पुलिस भरती परिक्षा की तैयारियों को लेकर आपको बता दे कि सफलता क्लास ने पुलिस भरती को लेकर एक नया बैट शुरू किया है जो 23 जनवरी से शुरू हो चुका है सफलता क्लास का ये ओफर 31 जनवरी तक है और आपको गंतंत्र दिवस पर एक खास छूट भी दी जा रही है जिसका आप फायदा उठा सकते हैं कोर्स की अबधी चार महिने की है इस कोर्स की थीम है पुलिस की नौकरी का इरादा पक्की तयारी का है हमारा बादा तो अभी जुड़े सफलता क्लास के पुलिस बैट से और एड्मिशन के लिए कॉल करे 011-4014-6084 पर एक बार पुनहा नंबर आपको बता देते हैं 011-4014-6084 तो आज हम इस खास पेशकश में हमारे खास महमान से जानेंगे कि कैसे पुलिस भरती परिक्षा की तैयारी की जा सकती है तो आपको बता दे कि आज हमारे साथ एक खास महमान इस वक्त स्टूडियो में मौझूद है सुनील बुरा जी जो की हरियाना पुलिस में सब इंस्पेक्टर है वो इस वक्त हमारे साथ मौझूद है सर आपको बहुत-बहुत स्वागत है जेने बात सर सभी को नमसदे जैहिन तो चलिये शुरुवात करते हैं और सबसे पहला सवाल मेरा सर आपसे रहेगा कि पुलिस भरती की जब हम तैयारी की बात करते है तो बच्चों के मन में काफी डर रहता है यह सर और हैस और कई सारे प्रोसीजर्स होते हैं तो पुलिस भरती की तैयारी आखिर कैसे की जानी चाहिए? तो फीजिकल में में होता है जैसे हर्याना में पांस किलो मिटर की रेस होती है यूपी में अलग होती राजस्तान में अलग होती तो हर स्टेट के अलग क्राइटेरिया बनाया उन्होंने रेस का तो फीजिकल स्टेंडर्ड इतना हाई नहीं होता है जैसे आर्मी में होता है कि उसको चार सैकंड में लगानी होती है. मतलो चौर सिक्स्टीन या चार टवंटी इस तरीके चार टवंटी लगा लो या पांच मिट लगा लो. लेकिन जो physical standard है पुलीस का किसी भी state का वो इतना हाई नहीं होता कि इसके लिए बहुत ही जादा जोर लगाना पड़ता हूँ नर्मल physical standard होता है इसके लिए जो कोई भी बच्चा पास कर सकता है जैसे इसके लिए उन्होंने क्या होता है कि पुलीस में हट्टे कट्टे ही चलते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है सर पुलीस में नर्मल बंदा जो एक मंत की त्यारी में physical standard की त्यारी कर सकता है जी सर यह तो physical की बात रही लेकिन अगर हम written परिक्षा की बात करें जिस तरीके से हम सवत्ता classes में भी हाँ पर written परिक्षा की तैयारिया करवाते हैं तो उसके लिए किस तरीके की तैयारिया चाहिए होता है रिटर्न के लिए सबसे हर स्टेट का अलग क्राइटेरिया बना गया सर जैसे किसी भी से हम हर्याना को उठा लेते हैं तो हर्याना में जैसे 100 नंबर का ज़गम होता कोई भी तो उसमें हर्याना में GS में फोकस होता है जैसे 70 अगर 70 क्वेस्टन GS के आते हैं सो में से 10 नंबर का मैथ 5 के रिजनिंग 5 के हिंदी 5 का कंप्यूटर लगा लो या 5 के अनिमल है स्बैंडरी तो सबसे में फोकस होता है GS का सर और अधर स्टेट का जैसे UP में है जैसे UP में अलग से आता सर 40 नंबर की हिंदी आती उसमे तो वह पर जो 40 नंबर की हिंदी आती रूम रोल अदा करती है हर्याना में GS में रोल अदा करती है तो जैसे राजास्तान पुलीस का लगा लो that वहां पर भी nope. अर्थमेटिक में है जितो हर स्टेट का ऐक अलग क्राइटेरिया बना अगया कर सर अगिजाम का दो वहीं अगर जिस तरीके से सुनील जी आपने भी एक्जाम दिया है और आपको भी पता होगा कि किस तरीके का प्रेशर होता है जो भी परिक्षा देने के लिए जाते हैं उनके उपर एक प्रेशर बिल्ड अप हो जाता है और उसके बाद जिस तरीके से परफॉर्म करना चाहि वो कई बार नहीं बाते हैं उस pressure के चलते हैं तो उस pressure को release करने के लिए या फिर किस तरह की की तैयारिया करनी चाहिए ताकि वो pressure build-up नहीं होते हैं तो यह सब से पहले हमारा जो mindset है।ओ इतना week कर दिया है कि हम हर point पर अपने आपको demoralize कर लेते हैं जैसे प्रिक्सा में कोई भी अगर एक भी question नहीं आ तो वहीं पर हम अपने आपको stop कर देते हैं कि यह नहीं आया तो सारा paper ही चला गया जैसे hundred question होते हैं अगर हमें कोई question नहीं आता तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक ही आना चाहिए अगर मुझे question नहीं आता तो किसी को भी नहीं आता क्योंकि उसके बाद 99 question भी बसते हैं तो हम एक question की वज़े से अपने वो जो बाकी के question है क्योंकि हम demoralize होने के बाद कई question अपने आप गलती कर जाते हैं जो हमें खुद आते भी होते हैं और हम गलती भी कर बैठते हैं तो इन चीजों स जो class में teacher हैं उनको एक teacher की बजाएक motivator होने की जुरूरत है ताकि वो बच्चों को दिमाग इतना strong करसके ताकि वो exam को एक exam ना लेकर सिर्फ एक छोटा सा वो सोचें की आज exam है बैस उसको exam को एक बहुत बड़ा एक वार की तरह एक युद की तरह ना ले जी वहीं सुनील जी अगर बात की जाए जिस तरीके से exams की हम बात कर रहे हैं तो शुरुवात से शुरू करते हैं कि शुरुवाती tips आप किस तरीके की देना चाहेंगे किस तरीके से शुरुवात की जाए preparation की सबसे पहले सर जैसे आज का जो मोहल है कि पहले क्या होता था ट्रेडिशनल जीएस आती थी या ट्रेडिशनल मैथेमेटिक्स आता था या मतलब जो सम सर बार बार जैसे किसी जैसे कोई अग्जाम हो गया cds का वही दोबारा से assistant commanded का अग्जाम हो गया तो वही question repeat होते थे जैसे CHSL का अग्जाम हो गया तो दोबारा से CGL में वो question आ गए जैसे हर्याना Police का अग्जाम हो गया तो तब यह जो ट्रेडिशन जो चेंज आया है सर जी अब यह चीजें बदल गई है क्वेस्टन पूरा डैफ्ट में जाता है एंसी आर्टी बुक आजकल फोलो करने की जुरूरत है पहले क्या आता था एक जीएस की नॉर्मल सी बुक आती सर लुसेंट की उससे क्वेस्टन उठ लेते थे लेकिन आजकल क्या है कि वो ट्रेडिशन चीजे छोड़कर एक अच्छे पैटन के क्वेस्टन आने लगे हैं सर तो जरूरत है जो टीचर पढ़ा रहे हैं उनको भी जरूरत है कि अपने मोड को बदलें बार बार वही चीजे ना पढ़ाएं जो कई सालों से पढ आना चाहेंगे कि अभी इस वक्त सफलता क्लासिस का स्पेशल गंतंत्र दिवस ओफर चल रहा है जिसका फाइदा आप उठा सकते हैं तो जल्द से जल्द आप एडिमीशन लीजिए और इस ओफर का फाइदा उठाएं तो 31 जनवरी तक यह ओफर वैलेड रहेगा तो वहीं सर जिस तरह से आपने सब्जेक्ट की बात करी आपने ऐसे ही कौन-कौन से ऐसे विशे हैं जो की स्कोरिंग विशे माने जाते हैं जिन पर जादा फोकस करने से जो रिटन एक्जाम होता है वो अच्छे से दे सकता है कोई भी स्टूड़ेंट सर यह हर स्टेट का अलग होता है जैसे हर्याना की जिगर करूं क्योंकि मैं हर्याना से बिलोंग करता हूं तो हर्याना में हमारे जी एस पर फोकस है और यूपी में जैसे हिंदी पर फोकस है जैसे मध्या पर भी जी एस में फोकस है और राजस्तान में भी फोकस है जो इनी भी सिंपल आती सर तो मेरी स्पेशली अडवाइज है कि जी एस के जो लेवल है तो उस जी एस के लेवल को एक अच्छे तरीके से पढ़ाया जाए ट्रेडिशनल जी के आज कर नहीं पूछी जाती ना ट्रेडिस्ल मैथेमेटिक्स पूछा जाता तो सर इसके लिए मतलब एक अच्छे तरीके से मतलब अच्छे हाई क्वाल्टी टीचर से पढ़ने की जरूरत है और खुद सेल्फ स्टड़ी भी सर इसके लिए बेनिफीचल होती क्योंकि सेल्फ स्टड़ी क्या होता है कि हम उन चीज़ों सो डैफ्ट में पहुंच पाते हैं क्योंकि हम टीचर प आप कहो तो मैं खुद का experience share कर सकता हूं तो जीएस के लिए सर क्या कि आप सबसे पहले NCRT की बुग को फोलो करें और जो टीचर NCRT बेस पढ़ा रहे हैं क्योंकि सर जो पिछले मतलो मैं मार्केट में खूब सारे टीचरों को जानता हूं क्योंकि मैं खुद टीचर भी रहा हूं जीएस का तो यहां पर क्या है कि सर जो जीएस है जो टीचर NCRT बेस पढ़ा रहा है उस टीचर को फोलो करें या क्योंकि आजकल क्या कि YouTube है सर आजकल सबसे आपको भी पता कि YouTube सबसे बड़ा आजकल वो है लेकिन सबसे ज़्यादा जो कबाड है मार्केट में हो सबसे ज्यादा यूटूब पर मिलता है तो इन चीजों से बचना चाहिए क्योंकि कई बार क्या होता है बच्चा विश्वास कर लेता है और हजारों वीडियो देखता है और वो सेल्फ टड़ी भी नहीं कर पाता और उसका टाइम चला जाता है और अग्जाम में कुछ भी नहीं मिलता जो उसने डेड़ सारा पड़ा है क्योंकि उसकी कोई कमी नहीं है सर बस उसको गाइडनेस की कमी होती है वहीं सुनील जी हम बात कर रहे हैं लगातार तैयारियों की और कई बार हमने देखा है कि बच्चों की जो तैयारियों का जाते हैं तो उसका जो खामियाजा है वहां भूगतना पड़ता है तो उससे बचने के लिए कोई टिप सर यह मैंने खुद मतलब फेस की हैं चीजें जैसे पुलीस का लगा लो कोई भी एक्जाम या कोई भी जैसे टैक्सेस इनिस्पेक्टर का लगा लो स्टेट में कोई लगा लो वहता है क्या कि उन्होंने मैंशन किया कि 10th standard की ही बुक में से आपको question पूछे जाएंगे math का और 10th standard का ही science पूछी जाएगी आला कि UPSC तक भी 10th standard से बाहर math जो CSET होता है उसमें कोई math का question डालते हैं तो वहां भी 11th standard का question ही डाला जाता और ना ही science के question डाले जात साइंस है जो हमारी science है वहां से question उठाएगा तो only 10th standard का उठाएगा लेकिन कई बार क्या होता है कि जैसे हमारे हाली मर्याना में एक अग्जाम हुआ था जी अभी कलरक का उडोंने क्या क्या कि लैमेंट ट्वेंट की chemistry की reaction उठाली के एंडरोजी रेक्शन कोब रियक्शन जो बच्चा कभी जैसे art का बच्चा ग्यारमी वार्मी का commerce का बच्चा है तो उन चीजों को कभी पढ़ ही नहीं पाएगा तो यह चीजें गलत है सर तो पैटरन एक पूरा होना चाहिए कि यह पैटरन है क्योंकि UPSC जो सबसे बड़ा एक्जाम है उसका भी एक पैटरन है कि यहां से question put up करेगा तो state का कोई भी एकजाम हो तो एक पैटरन होना चाहिए कि इसमें से ही question पूछे जाएंगे तो आपने pattern की बात की साथी साथ कई बार ऐसा होता है कि हम जब तैयारियां कर रहे होते हैं या कोई भी जो इस तरीके के जो competitive exams होते हैं या पुलिस की भरती कि हम जिस तरीके से बात कर रहे हैं कि पुलिस भरती की जो परिक्षाएं बच्चे दे रहे होते हैं उसमें क्या होता है कि कई बर return की तरफ जाधा focus नहीं रहता है और जाधा focus बच्चा physical की तरफ करने लगता है तो इससे कितना नुकसान हो सकता है सर मैं सुर्वात में ही का था कि फीजिकल पर इतने जोर देने की जुरूरत नहीं है पुलिस में क्योंकि जो आर्मी की फीजिकल वह होती डिफिकल्ट होती है मैं मेरे खुद का experience सेर करता हूं सर मैंने सिर्फ पंदरा दिन त्यारी की कि जो हर्याना पुलिस का सब इंस्पेक्टर का अग्जाम है तो मैंने जो रेज की त्यारी कि वह सिर्फ पंदरा दिन की है तो मैं जो उन बच्चों को एक message देना जाता हूं जो फीजिकली थोड़े से weak है या मतलब उनको demoralize करते हैं तो उनको बस एक message दूँगा कि पुलिस के लिए अपने आपको weak मत समझागर आपकी height 57 से उपर है या 57 है normal भी है तो थोड़े दिन त्यारी करो और इसके लिए आप सिर्फ और सिर्फ return पे ध्यान दो क्योंकि physical जो standard है वो इतना high नहीं है उसके बाद अगर आपको अच्छी body sody बनाने है तो अपने आप उ प्यारी कर रहे हो तो तो सुनील जी कई सारे दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं लगातार facebook के माध्यम से और लगातार अपने जो सवाल है वो भी हम तक पहुंचा रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि उनके कुछ सवाल भी हम आप से ले ताकि उनकी जो समस्याएं हैं उ जैसे जो हमारा strong subject है उस strong subject को हमें चूज करना चाहिए क्योंकि जैसे हमारी अगर GS strong है अगर GS के 40 questions है अगर हम 40 questions में से 30 या 35 भी कर लेते हैं तो अपने अंदर confidence build up हो जाता है और वो confidence हमें 100 तक लेके जाता है वो बाद की बात है अग्जाम से बाहर आने के बाद हम देखते जैसे हम week पे आए जैसे हमारा mathematics week है अगर हमसे वहाँ पर कोई question नहीं भी हो रहा तो यह सोचना कि यह हमें नहीं आ रहा तो दिमाग में एक ही strategy होनी चाहिए कि यह हमें नहीं आ रहा तो किसी को भी नहीं आ रहा इससे क्या होगी positivity आएगी क्योंकि exam में सबसे बड़ा जो main factor positivity है और एक motivation है अपने अंदर और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि ऐसा नहीं कि वो question आपको नहीं आ रहा या दूसरे को आ रहा इन चीजों से आप demoralize होगे और demoralize आपके तीन-चार question ले बैठेगा और यह चीजें आपको उस exam के qualify होने से बहुत दूर लेके चली जाएंगे जी बिल्कुल सुनील जी कई सारी चीजे आपने हमें यहाँ पर बताई पैटन की बात हमने की सब्जेक्ट की बात हमने की कौन-कौन से scoring सब्जेक्ट है क्या कुछ पैटन रहना चाहिए वह एक सवाल है कि जिस तरीके से कुछ गलतियां जो students जारतर कर देते हैं जैसे वह एक्जाम देने जाते हैं तो वहाँ पर कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ता है तो वह ऐसी कौन-कौन सी गलतियां है जिनसे बचना चाहिए सर सबसे पहले तो जैसे हम एक्जाम सेंटर में जाते हैं तो एक्जाम से मेरा मानना है कि एक दिन पहले बुक छोड़ दें मेरा खुद का मानना है कि जैसे एक्जाम कल है तो लगबग साम को बुक छोड़ देनी चाहिए और जो एक्जाम सेंटर से बाहर जैसे क्या होता है कि सर एक्जाम सेंटर से बाहर कई सारे बुक लें बुक हाथ में होती है और त्यारी कर रहे होते हैं तो उनको देखके हमें लगता कि ये बहुत पढ़ने वाले हैं और इनी का सेलेक्शन होगा हमारा नहीं होगा तो वो चीजें हमें डिमोरलाइज करती हैं वो टेस्ट नियर दा टेस्ट तो जब भी आपको लगे कि अग्जाम आने वाला है तो एक दिन पहले छोड़ दें लुकि जो त्यारी है सर वो हो चुकी होती है यह नहीं कि आपने आप जैसे सफर कर रहे हैं कि दस बजे टेस्ट और आट बजे सफर कर रहे हैं तो उससे दिमा संसे अच्छी त्यारी किसी निहीं किया है और हमने जितना पड़ा उससे ज्यादा किसी ने भी निए पड़ा यह चीजे हमें मोटिवेट करती हैं सर्फ तो इन गल्सिऑं से हमें यहाँ पर बचना चाहिए और रे लाड़ी कभी भी हवाबाजी नहीं करता हूँ अपने खेल पे ध्यान देता है जो अच्छी त्यारी करने वाले बच्चे हैं वो कभी एक दूसरे के साथ डिमोराइज नहीं करते तो ऐसे नैग्टी लोगों से हमें बचना चाहिए तो मेरी जो त्यारी कर रहे हैं उनसे सजे का एक खास ओफर भी इस वक चल रहा है एक बार फिर से हम अपने तमाम दर्शकों को ये बताना चाहेंगे कि 31 जनवरी तक रिपब्लिक डे ओफर यानि गंदतंतर दिवस का ये खास ओफर आप सभी के लिए चल रहा है जिसमें आपको भारी छूट मिलने वाली है तो इस ओ अलावा जो बाकी के subjects हैं उनको लेकर उनका सवाल है कि उनकी तैयारी किस तरीके से कि जाए जैसे सरं पता क्या हर बच्चे की अपनी एक strength होती है और है بچ्चे की अपनी weakness होती है तो सबसे पहले खुद को ये देखना चाहे कि मेरा strong subject क्या है अगर उसका जो strong subject है उसको बार तो जो चीजे वीक हैं, जैसे हमारा अर्थेमेटिक अडवांस लगा लो, या अर्थेमेटिक अडवांस, दोनों मैथ हमारे वीक हैं, तो हमें बार-बार मैथ को पढ़ने की जुरूरत है, अगर हमारा सब्जेक्ट स्ट्रोंग जीएस है, तो हमें जीएस को बार-बार चाहिए सुनील जी जिस तरीके से आपने बताया कि आपने यहां पर सब इस्पेक्टर का जो एक्जाम है वो क्लियर किया हम यह जानना चाहेंगे कि आपके सामने किस तरीकी की परिशानी आए थी क्या वह आप साजा करेंगे हमारे जितने भी दर्शक हमारे साथ जुड़े क्योंकि सर मैं साइस बैंक ग्राउंड से हैं मैं सी कमेस्टरी हूँ तो मुझे साइस में कोई दिक्कत भी नहीं सर क्योंकि आज कल क्या है कि साइस एक जियस में में सब्जेक्ट है सर अगर आपको यह लगा लो कि अगर 25 क्वेस्टन आते हैं किसी विज़े से CGL में आई य यह कॉंस्टेबल में आई पॉलिस में यह हैड कॉंस्टेबल में यह साइस में अगर वहां पर साइंच बीस नममर के आरी तो तो वहां पर सर बायलोजी सबसे ज़ादा आती है तो हमें सबसे ज़्यादा biology पर focus करना चाहिए सर उसके बाद physics पर उसके बाद chemistry पर तो सर मेरे सामने तो सबसे ज़्यादा math की आई थी और कोई दिक्कत नहीं क्योंकि मैं GS सर पिछले 5-6 साल से पढ़ा रहा हूं पहले paramount में teacher था और prudence में अभी teacher था मुखरजी नगर में सर तो मेरे सामने तो क्योंकि हर्यादा में जो पुलीस का paper होता है सर उसमें 70 questions GS के आते हैं तो हमारा खुद का subject 70 का लगा लो तो फिर तो मेरे सामने तो कुछ हाई नहीं सर बिलकुल बिलकुल कई दर्शक हमारे साथ जड़े हुए हैं एक और दर्शक हैं विनीत इनका नाम है बताया है कि यह चीजें blank इसलिए हो जाते हैं क्योंकि हम एक्जाम से पहले जैसे हम हमारा किसी school में लगा लगा लो या college में एक्जाम है हम वाँ बाहर खड़े हो जाते हैं तो एक दूसरे को देख जाते हैं कि यह पढ़ रहा है तो मैं भी पढ़ लूँ नोर्स उठा ले इतना पड़ा है इतना किसी ने भी नहीं पड़ा है और जो हमारी त्यारे की strategy वो सबसे best है क्योंकि अग्जाम में यह चीजें लेके चलेंगे तो आँपर हमारे जो motivation आएगी वो सबसे best होगी और जो feeling के साथ हम exam देंगे वो सबसे best होगा उसके बाद बहार आके जो जोब को हम सर सफलता नहीं लेके चलते कि कोई जोब लेली IPS भी लगया या IS लगया तो सफल हो गया सफलता तो सर मुढ़ापे में वापी जाएगी उसने क्या अचीव किया है लाइफ में बिलकुल बहुत अच्छी बात कही आपने कि जो परिक्षा हैं उनसे घबराना नहीं चाहिए बलकि उनसे डट कर उनका सामना करना चाहिए तो इनी तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए अगर हम exam देने जाते हैं तो हमारा जो pressure है वो अपने आप ही release हो जाता है और कही अच्छा performance examination hall में दे सकते हैं वहीं एक और सवाल है मेरा सुनीली आपसे जिस तरीके से time management की बात अगर हम करें कई बार ऐसा होता है कि time की कमी के चलते हैं हमारे कई questions examination hall में छूट जाते हैं या फिर जब हम preparation की बात अगर हम कर लें तो prepare करते time time management कैसे set करना चाहिए किस तरीक question आई जी अगर हंडर question में हमें 60 question आते भी हैं जी तो हमें सबसे पहले वह करने चाहिए जो हमें आते हैं क्योंकि कई बार क्या होता है कि sir number sir वह था जो मुझे आता था जी तो सबसे पहले exam में हमें वह चीजें करनी चाहिए जो सिर्फ हमारी the best है और जिन पर हमें 100% sure है उसके बाद 40% बसता है 40% में sir हमें बार बार उनमें बार बार जाना चाहिए कि जिसके पास हम जैसे दो चार option आते हैं इस एक्जाम में तो ह तो उसके बाद भी 15-20 question बसते हैं जो हमें नहीं आते अगर negative marking होती है तो obviously बात वो छोड़ देने चाहिए क्योंकि कई बार क्या होता है कि 0.5 से भी हम रह जाते हैं कि जहां पर negative marking होती है तो negative marking से भी बचना चाहिए क्योंकि हम कई बार risk लगा लेते हैं कि हैं जैसे 20 question है कि 20 question है इनको देख लेते हैं कि 5-6 तो ठीक होंगे ही तो यह चीजे हमें negativity की तरफ लेगे जाती है और वहां से हम पॉइंटों में selection रह जाता है और वो चीजें सर हमें सारी मर्ग अपने आपको दोस्त देते हैं बिलकुल यह तो रही examination hall की बात लेकिन अगर हम तयारियों की हम साथ करें लेकर मेरे सवाल कि तैयारियों को लेकर हम time management कैसे कर सकते हैं कि इस subjac commitment को हमें इतना time देना हैं सर वहां पर सबसे ज्यादा मैत होर इंड़ी को टाइम डेता है क्योंकि 200 क्वेस्शन मैंत का 200 मैं इंगलीजर्ट तो वह पुलीश के एकजाम पर डिपेंड करता है कि उस सबसे ज्यादा टाइम किसके हो जैसे हम यूपी पूलीश की बात कर लेते हैं सर हम बार-बार मतलब हर स्टेट को लेके चलेंगे जैसे यूपी पुलिस में सबसे ज्यादा हिंदी आती है 40 क्वेस्टन की तो हम जैसे अर्याना वाले हिंदी को थोड़ा सा इजली लेके चलते हैं लेकिन जो यूपी की जो हिंदी आती है 40 नंबर की क्योंकि वह बास्ट होगी सर उसके मल्टीपल फोर मल्टीपल होगी तो हम हिंदी की स्टेटरजी अलग से बनाएंगे च्छी बुक प्रैफर करेंगे तो वो डिपैंड करता है कि उस पैटरन में की जो स्टेट का अग्जा पढ़ें और मैट के लिए अच्छे टीचरों को सेलेक्ट करें अच्छे यूटूब चैनल पर जाएं अच्छे अच्छे बुक लें तो डिपैंड करता है कि सर उस पे की अग्जाम का पैटरन क्या है और हमें उसी कोडिंग हमें उसकी क्यारी करनी है एक और दर्शक हमारे पैटरन है जिसके तहट एक्जाम्स बनाए जाते हैं सर मैं जैसे पिछले पांसा साथ साल से हूं सर इस कोचिंग इलस्ट्री में दो हजार मतलब दो हजार चोदा में मैंने MSC की उसके बाद हूं तो मैं पैटरन देख रहा हूं सर दो हजार सत्रा के बाद एक पैटरन में चेंज आया है हर बार पिछले तीन साल से कंट अफेर पे फोकस कर रहा है पहले क्या होता था कि ट्रेडिशनल जी के आई उस तरीके से क्वेसिन प पे फोकस करने की जुरूर्ट है क्योंकि अगर जीस में पहले क्या होता सर एक दो क्वेसिन आते थे करेंट के लेकिन आजकर करंट फेर के ज्यादा क्वेसिन आने लगे तो मेरा सजेस्टन है कि इन चीजों पर भी करंट अफेर पर ध्यान देना चाहिए सार तो जाधा से जादा फोकस हमें उन्हीं चीजों पर करेंगे जो पैटन के मुताबिक बंपाइस एक सेटप उसी यह पर हमें जुआधा फोकस करना चाहिए जो पीछला सेट-पोस क्या होता कि हर साल जो पैटन होता वो बदलता यह नंद न 2 यहां था ऐसे चंब्समेंट तो हमें उस पैटरन के कार निया जाहिए लिप्षे तो पीछे निए रहत उसको पढ़ने का फाइदा क्या है तो are alexeam के तरिके से अपने आपको प्रिपेर की पूछ क्या रहा मार्केट में question क्या क्योंकि question bank होता सर वो भी एक market में product ही होता है आज कल ये चल रहे हैं तो आज कल जो चल रहा है सर वो current के मुद्धे ज़्यादा पूछ रहा है GS में और mathematics में भी advanced level का math पूछ रहा है तो हमें चीजों पर यहाँ अवेर रहना चाहिए कि आजकल मार्केट में किस तरह के क्वेस्टन आ रहे हैं एक और हमारे साथ जो हमारे दर्शक हैं वो जुड़ गए हैं इनका नाम है सुमित और इनका सवाल है कि मैट्स को लेकर ये काफी घबराते हैं जिस तरीके से आपने भी कहा कि मैट्स से क अच्छे टीचर के पास क्योंकि सर मैं तो किसी टीचर से कभी पढ़ा नहीं मैथेमेटिक्स तो उनको सबसे पहले देखना चाहिए कि मुझे किस टीचर का समझ में आ रहा है क्या है कि कई बार क्या होता है कि बच्चा ब्रांड के पीछे भाग आता है कि जैसे कोई बहुत इतनी बड़ी भी नहीं कि फोबिया बना दिए मैथ कुद कहता है मैं आता तो हूं तो मेथ की फुल फोम है वो खुद कहता है मैं आता तो हूं आप करते ही नहीं यानि कि मैक्स की प्रिपरेशन करना इतना भी मुश्किल नहीं है तो आप अगर उसे पूरी बेसिक्स जो उसके हैं अगर वो क्लियर कर लिए जाएं तो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं रह जाती है क्या है कि सर कोई चीजें क्या होता है कि जैसे एक बीमारी का हुआ बना दिया जाता है और उसके मार्केट में इंजेक्शन दिये जाते हैं और जिसने मार्केटिंग की होती है उसकी कि ये बीमारी आ गई तो वो इंजेक्शन भी खुद ही बेच रहे होते हैं तो ये भी मैट mathematics bc3 cc के भीमारी है जो खुद मतलब जो बड़े-बड़े टीचर है उसको मार्केट में उतार देने कि math tough है tough है ऐसा कुछ भी नहीं है math सबसे easy subject है क्योंकि sir मेरा खुद 10th मतलब bsc तक math रहा है और site मुझे ध्यान तक ध्यान है math में sir मेरे 90 above है math में लेकिन उसके बाद मैंने नहीं पढ़ा तो मुझे नहीं आया लेकिन जब मैं पढ़ता था sir पूरा आता था math ऐसी बात नहीं है कि math tough है math सबसे easy subject है क्योंकि इसमें sir आपको सिर्फ rule follow करने है यह game की तरह है जैसे कबड़ी का होता है कुस्ती का होता है किर्केट का तो इसमें आपको rule follow करने है उसके बाद कुछ नहीं है था तो सुनील जी समय की अभाव की चलते हमें यह जो हमारी खास पेश कर से यहीं पर विराम देना होगा तो चलते चलते आपसे जाना चाहेंगे क्या कुछ आप कहना चाहेंगे जो भी हमारे दर्शक है जो हमें इस वक्त देख रहे हैं फेस्बूक के माद्यम से सवल्टा क्लासे के माद्यम से हम लोगों से जुड़े हुए हैं उनको क्या कुछ संदेज देना चाहेंगे मैं सिर्फ ही मेसेज देना साघ्वा सर की मोटिवेशन होके त्यारी करें अपने पेरेंट्स को देखें कि इन्होंने हमारे लिए कितनी मेहनत की है और सबसे बड़े spill रोड Green पेरेंट्स होते हैं इनसे बड़ा कोई रोल मॉडल नहीं की आपके रोल मॉडल कोई हीरो है किसी का नाम तो नहीं लुगा आपके रोल मॉडल के पेरेंट्स है उनको देखकर त्यारी करें और कोई भी एक्जाम बड़ा नहीं होता अगर आप कोंस्टेबल की सोच रहे हैं त से हल तक जो कोंस्टेबल से डेकर IPS बने है और जो यूपी के देख रहे हैं वो बलिया का स्याम बाबू जो हाल ही में SDM बना है जो कोंस्टेबल था जी तो ऐसे हजारों गजैंपल जो कोंस्टेबल से IPS बने हैं तो अपने आपको मोटिवेट करें और यह मत सोचे कि हम रखें और त्यारी करें बिल्कुल और सफलता क्लासेस के साथ जुड़कर भी आप जादा से जादा अच्छी तैयारी यहां पर कर सकते हैं रिपब्लिक डे का ओफर भी स्वक चल रहा है गंतंतर दिवस पर खास यह ओफर जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो सफलता क्लासे हमारे साथ जुड़ने के लिए और प्रोग्राम के आखिर में एक बार फिर आपको बता दे कि सफलता क्लास का पुलिस भरती को लेकर एक नया बैच 23 जनवरी से शुरू हो चुका है सफलता क्लास का गंतंतर दिवस पर यह खास ओफर 31 जनवरी तक है और आपको यह खास पॉल करें शुन्य एक चार शुन्य एक चार छे शुन्य आठ चार पर तो इसी के दाद इस खास कारेकरम में मेरे साथ इतना ही आप बने रहिए नमस्क्राइब